आप सभी का बहुत बहुत श्वाकत है आज के इस टॉपिक नंबर स्टू में हम लोग अपनी टॉप 200 वाली स्रीज में आगे बढ़ना हैं बहुत तेजी से आगे बढ़ना है थाइप मिनट की स्रीज में क्या करिएगा शॉटन और शेरूर बला नहीं लगार बना पा रहे हो तो आज मैं यह भी बता को कैसे बनाना या ना तो क्या करिए आई बटन पर क्लिक करके पूरे प्लैलिस्ट की यांकारी ले सकते उसको देख सकते हैं आज का जो टॉपिक है अमोनिया ग्रीन अमोनिया काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि ऐसे वर्ड्स को हमेशे यह उप्यस हो एकnatural है क्या है chemical है सभी लोग जानते हो एक ग्रैस भी होती है यह मिनले हम कहां यूज करते हैं जो नाीट्रोजियस होते हैं उसको बनाने में जैसे यूरिया हो गया या ammonium nitrate होगया उसको बनाने में दो दिशायर लेकिन मान लो या हम क्या करें ammonia का एक ऐसा form क्रिएट करें जिससे क्या हो सके जो इंजन्स है वो भी चल सकें जैसे जानते हो की जो वह बहूंठ सारी ऐसी गैसे होती है जिससे हमारी कार चलती है ठेक है? लिकिड प्रेट्रोलियम गैस इससे क्या होता है? जो हमारी कार हमोचलती है तो उसी तरह green ammonia का यूज करें हम इंजियन चला सकते है सबसे ची बात क्या है? 구reamonia को लेकि यह क्या है 100% renewable energy ईया ग्रीं घृड़ी फ्री है ग्रींamamोझीय भी आहां तो जो ग्रीन सब्सक्राइब करेंगे और यह स्कारण करेंगे म्यामों यह सकी जिससे से कि जो भी हाइड्र लग्किक पावर होते हैं सोलर पावर है बिंड टर्वाइन है वहां से हमें रेनुबल एनर्जी मिलती है उसी तरह ग्रीन अमोनिया से भी हमें क्या मिलेगी रेनुबल एनर्जी यह बात ध्यान रखना और यह पूरी क्या होगी CO2 फ्री एनर्जी यह सबस खास बात है ग्रीन अमोनिया तो इन में क्या बात ध्यान रखनी है नंबर एक हारवर प्रोसेस के बारे में ध्यान रखना है किस प्रोसेस के तो यह बनता है तो दूसरा हाइड्रोजन और नाइड्रोजन को हम क्या करेंगे एक निश्य तापमान पर गरहम करके और प्रेसर कर लिए एक्जाम में पॉश्चन बन सकता है के लिए फिर में अंगले सेशन में तब तर के लिए अपने तयारी करते रहे हैं